Hey guys, this is Aman और आज हम क्वेश्चन करने वाले हैं take off. So in this question we are given three planes A, B and C. Plane A will take off on every P eight day. इसका मतलब है कि प्लेन ए जो है वो पी एट डे में Takeoff करेगा, मतलब पी के मल्टीपल्स में, P two P three P ऐसे। Plane B will take off on every Q eight day and plane C will take off on every R eight day. So इन तीनों के अलग अलग दिन भी हो सकते हैं और सेम भी हो सकते हैं। There is only one runway and the take off timing is same. सिर्फ हमारे पास एक ही रनवे है जिनमें ये तीनों उड़ेंगे और इनके जो, अ, मतलब Takeoff टाइमिंग है वो भी सेम होगी, ठीक है। मतलब अगर, अ, और your task is to find out the maximum number of flights that will successfully take off the in the period of n days. If there is a collision between two flights, no flight will take off on that day. अगर कोई दो फ्लाइट की मतलब प्लेन ए और प्लेन बी की सेम डे में हो जा, हो जाती है, ठीक है, मतलब उनका सेम डे में वो Takeoff करना है तो, अ, वो कोलिजन हो जाएगा और उस दिन कोई भी फ्लाइट नहीं उड़ेगी, ये इसका मीनिंग है, ठीक है। सो हमारा टास्क ये है कि find out the minimum number, maximum number of flights that will successfully take off in the period of n days. N days में कितने नंबर ऑफ फ्लाइट्स उड़ेंगी, ठीक है, ये हमारा टास्क है। इनपुट फॉर्मेट में गिवन है, the first line of the input contains integer T test cases. उसके बाद टेस्ट केसेस में हर टेस्ट केसेस के लिए एन पी क्यू आर की वैल्यू गिवन होगी। Output for each test case print a single integer representing the maximum number of flights that will successfully take off in the period of n days. Maximum number of flights जो भी n days के पीरियड में उड़ेंगी उनका, उनकी हमें वैल्यू देनी है, ठीक है, मतलब उनका कितनी उड़ेंगी उनका नंबर। सो कंस्ट्रेंट्स है T one to ten, one to ten और एन पी क्यू आर की one to ten power five. Okay, so अब इस क्वेश्चन में देखते हैं कैसे अप्रोच करेंगे इस क्वेश्चन को। सो अगर हम मान लें कि ये हमें गिवन है, ठीक है, हमें जो एन की वैल्यू है वो टेन गिवन है, मतलब नंबर ऑफ डेज, मतलब one total number of days one से लेकर three four five six seven eight nine and ten, ठीक है। सो हमें टेन डेज गिवन है। उसके बाद ये कह रहा है कि जो प्लेन ए है उसके लिए हमें टू वैल्यू दे रखी है, इसका मतलब है कि वो सेकंड डे में उड़ेगा। प्लेन ए जो है वो सेकंड डे में उड़ेगा, ठीक है, प्लेन ए। और प्लेन फिर ये टू के मल्टीपल्स में उड़ेगा, मतलब टू में उड़ेगा तो टू पहले टू हो गया, फिर two into two four, four में भी एक ही बारी है, फिर थ्री इंटू टू सिक्स में भी एक ही बारी है, ठीक है, फिर, अ, टू फोर जा एट, इसमें भी एक ही बारी है, फिर टू फाइव टू इंटू फाइव टेन, उसमें भी ए की बारी है, ठीक है। ये एक ही बारी, एक ही बारी वाले दिन आ गए। फिर बी के लिए है थ्री, तो मतलब थ्री को बी उड़ेगा, ठीक है, मतलब थ्री को उड़ेगा बी, ओके। फिर थ्री टू जा सिक्स, इस दिन भी बी उड़ेगा, ठीक है, और थ्री थ्री जा नाइन, इस दिन भी बी की बारी है। उसके बाद गिवन है फोर, फोर है सी की बारी, तो फोर को सी उड़ेगा, फिर फोर टू जा एट को भी सी उड़ेगा, फिर उसके बाद तो टेन से एक्सीड कर रहा है, तो टेन के लिए ये है। तो अब हम इसमें देख सकते हैं कि हमें वाले नंबर ऑफ डेज, जैसे जि, जिस दिन भी अगर दो या तीन, मतलब एक से ज़्यादा फ्लाइट उड़ रही है तो उस दिन तो कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि कोलिजन हो गया। तो अगर हम इसको देखें तो इस दिन हमारी ए और सी उड़ रहा है, ठीक है, फोर्थ को, तो इस दिन कोलिजन हो गया, मतलब एक भी नहीं उड़ेगा। सिक्स में भी ए बी उड़ रहे हैं, इस दिन भी कोलिजन हो गया, और एट में भी ए और सी उड़ रहे हैं, तो इस दिन भी कोलिजन हो गया। तो टोटल कितने फ्लाइट्स उड़ेंगे, एक तो ए बी, क्योंकि ये सिंगल सिंगल है टू थ्री को, और एक ये बी नाइन और टेन को, तो टोटल फ्लाइट्स हमारे पे फोर आ गई, ठीक है, one two three four. So इसका आंसर भी अगर हम देखें तो फोर हमें गिवन है, ठीक है। तो हमें ऐसे कैलकुलेट करना है कि मतलब जो भी पी क्यू आर की वैल्यू होगी उनके मल्टीपल्स देखने हैं, और उनके मल्टीपल्स में अगर किसी भी दिन सिंगल वैल्यू हुई तो, तो हम उसको कर देंगे, और अगर उसमें मतलब उसको इंक्लूड कर लेंगे काउंट को और प्लस प्लस कर देंगे। और अगर जिस दिन भी एक से ज़्यादा, जैसे यहाँ पे दो दोनों आ गए, ठीक है, या फिर कहीं पे तीनों भी आ जाते हैं, तो हम उस दिन को कैलकुलेट नहीं करेंगे, ठीक है। सो अब इसे करेंगे कैसे? सो इसमें क्या है कि जैसे हमें पी क्यू आर की वैल्यू वन टू टेन फाइव की बना है ना, तो हम इसमें ऑफ और टेस्ट केसेस की वन टू टेन है, तो इसमें हम बिग ऑफ एन सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो हम इसमें वो कर देंगे, मतलब आ, हर बार चेक कर लेंगे जाके। तो हम क्या करेंगे कि पहले हम एन और ए बी सी को इनपुट लेंगे और आंसर को जीरो ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम I equals to A, A से हम चालू करेंगे, क्योंकि ए से पहले तो हमें देखने का फ़ायदा भी नहीं है ना, यहाँ तो कोई फ्लाइट होंगी नहीं। सो हम ए से चालू करेंगे और less than equal to N तक जाएंगे, plus plus equals to A कर दिया ताकि हम ए के मल्टीपल्स पे जाएं, ठीक है। अगर उस दिन आई मोड बी या आई मोड सी इनके मल्टीपल है वो नंबर, ठीक है, तो फिर तो उसकी वैल्यू हमें इंक्लूड नहीं करनी, क्योंकि जैसे हम यहाँ पे आए थे फोर, तो फोर में मोड जब हमने सी किया था, सी भी फोर है, तो फोर मोड फोर जीरो आ गया था, ठीक है, क्योंकि सी भी उस दिन होगा, तो इसलिए वो वैल्यू हम अगर ऐसा कुछ हो जाता है, ठीक है, बी या सी में से दोनों में से किसी में भी हो जाता है, इसलिए और लगा रखा है, तो उस दिन हम कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है, एल्स हम आंसर को प्लस प्लस कर देंगे। और ऐसे ही फिर हम इसके ये ए के लिए आ गया, और ऐसे ही हम क्या करेंगे फिर बी के लिए चल, चला देंगे, ठीक है, जिसमें हम बी के मल्टीपल्स चेक कर लेंगे, फिर सी के मल्टीपल्स चेक कर लेंगे, ठीक है। सो इसको फिर लास्ट में इसमें सी आउट कर देंगे आंसर, तो ये हमारा सॉल्व हो जाएगा ऐसे। तो अगर इसको सबमिट करें एक्सेप्टेड आ गया, ठीक है। हम इसमें वो ऐसा भी कर सकते हैं कि जैसे हमने इसमें तीन लूप चलाए हैं तो हम ए सिंगल लूप में भी कर सकते हैं कि सिंगल लूप चलाएँगे और उसमें चेक कर लेंगे कि अगर आई मतलब जो भी वो नंबर है वो बी सी ए में से अगर किसी भी एक से डिवाइड हो रहा है और मतलब सिर्फ एक के साथ मोड जीरो है बाकी दो के साथ नहीं है, तो हम उस नम, उसको भी ले सकते हैं, तो उसमें हमारा एक बारी में हो जाएगा, ठीक है। सो वो भी सही है। That's all guys, thank you.